तुम्हें romantic Anime देखना है पर समझ नहीं आ रहा है कौन सा देखूं, तो don't worry, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 5 most romantic anime series के बारे में। तो welcome to the first episode of the recommendation. इस वीडियो का मेन फोकस है romantic Anime को भी वो मुकाम मिल पाए जो नारुतो एंड वन पीस को मिला है हमारे प्यारे भारत में। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं top 5 romantic animes that you can watch in 2023। तो नंबर 5 पे है one of my favourite romantic anime Komi can not communicate, जिसे 4.8 स्टार का रेटिंग मिला है आउट ऑफ 5, जो कि एक romantic Anime के लिए काफी अच्छा रेटिंग है। इस एनिमे का थीम रिवॉल्व करता है around a high school girl named Komi, जो बहुत क्यूट है and everyone have crush on Komi, चाहे वो लड़का हो या लड़की। बट इसमें एक ट्विस्ट है that she is suffering from a communication disorder called severe social anxiety, जिसके वजह से कोमी किसी से बात नहीं कर पाती है। बट तभी एंट्री होता है अ बॉय नेम्ड तादानो की, जो कि एक नॉर्मल एवरेज लड़का है एंड उसकी कैपेबिलिटी है कि वो रूम को रीड कर सकता है। That means कि वो लोगों के फेशियल एक्सप्रेशन एंड बिहेवियर को पढ़ सकता है। कोमी एंड टाडानो का फर्स्ट इनकाउंटर बहुत मजेदार है, जो मैं बता नहीं सकता, सब यही बता दूंगा तो तुम सब एनिमेज में क्या करोगे, कैसे एंजॉय करोगे। इसका एनिमेशन बहुत लाजवाब है। कोमी के कैरेक्टर को इस तरह डिजाइन एंड एनिमेट किया गया है कि बाकी क्लासमेट्स की तरह तुम भी कोमी के दीवाने हो जाओगे। हर क्यूटनेस, हर expression and the engaging story line सब परफेक्ट है। इसके अभी तक 2 सीजन आ चुके हैं। सीजन 1 आया था सेवेंथ अक्टूबर 2021 को एंड सीजन 2 अप्रैल 6 2022 को। हर एक सीजन में पूरे 12 एपिसोड हैं with 25 to 30 minute run time. And कुछ र्यूमर्स की माने तो सीजन 3 इसी साल रिलीज हो जाएगा, बट अभी तक इसका कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया है। एंड अगर बात करें कि किस लैंग्वेज में एंड कहाँ अवेलेबल है, तो इसे इंग्लिश एंड जापानीज दोनों लैंग्वेज में तुम नेटफ्लिक्स पे देख सकते हो। बाकी इस एनिमे को देखने के बाद comment में बताना कि तुम्हें ये एनिमे कैसा लगा, एंड जो देख चुके हैं वो comment में बताओ कि ये एनिमे बाकियों को देखने लायक है कि नहीं, क्योंकि चाहे वीडियो में कोई कुछ भी कहे, हमें तो ट्रस्ट मेनली comment पे ही होता है। तो जल्दी से comment बताओ। तब तक हम नंबर 4 के एनिमे को देख लेते हैं। तो नंबर 4 पे है से I love you. ये एनिमे रिलीज हुआ था 2012 में, बट आज भी 11 साल बाद ये एनिमे तुम्हें जरा भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी। चाहे बात करें इसके एनिमेशन की तो लगता है कि अभी 2 से 3 साल पहले ही एनिमेट हुआ होगा। Its story line fulfils all the expectation जो कि हमें एक romantic Anime से रहता है। Heart touching dialogues, scenes and moments. इसकी स्टोरी रिवॉल्व करती है around the most attractive high school boy Yamato, who fell in love with emo looking girl name Mei Tachibana, जो कि हमेशा अकेली रहती है and she doesn't have any friend. शायद तुम इससे रिलेट कर पाओ। And Mei have some sorts of trust issue. तो सोचो अब बॉय जिसके चारों तरफ लड़कियां रहती हों वो मे से कैसे कन्फेस करेगा, क्या मे उस पर विश्वास करेगी? ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है जो तुम्हें एनिमे देखने के बाद ही पता चलेगा। एंड इस बात की गारंटी है कि मे एंड यामाटो का फर्स्ट इनकाउंटर एंड यामाटो का कन्फेशन तुम्हें जरा भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। इस एनिमे को 7.3 आउट ऑफ 10 का I रेटिंग मिला है। बट क्या ये एनिमे इंग्लिश में अवेलेबल है? तो हाँ, तुम इसे हुलू या फिर क्रंची रोल पे both English dub and Japanese dub with English सब देख सकते हो। This anime consist 12 episodes with 30 minute run time each. Next बारी है नंबर थ्री के एनिमे की। तो नंबर थ्री पे है रेंट अ गर्लफ्रेंड। इससे मिला है 4.6 आउट ऑफ 5 का रेटिंग। इस story revolve around a girl name Chizuru, जो कि एक एक्ट्रेस बनना चाहती है, but due to lack of money and to fulfil her expenses she work as a rental girlfriend. In short, Japan में कुछ ऐसी कंपनीज हैं which provide girlfriend on rent for coffee और पार्टीज और हॉलीडेज, एंड इसी थीम के अराउंड ये पूरी एनिमे है। बट ज्यादा खुश ना हो, ये फैसिलिटी इंडिया में नहीं मिलती। Back to the topic, the male protagonist Kazuya, a high school boy, जिसका हाल ही में अभी ब्रेकअप हुआ है, so he decided to rent a girlfriend अपने फ्रेंड्स एंड एक्स को जलाने के लिए। एंड then first encounter होता है Kazuya, a high school boy and high school girl Chizuru working as a rental girlfriend. But ये तो तुम्हें पता ही होगा कि लड़के किसी में भेदभाव नहीं करते हैं प्यार बांटने के मामले में, चाहे रेंटल हो या रियल। तो समझ ही गए होगे कि आगे क्या हुआ होगा। Kazuya the male protagonist fell in love with the Chizuru, जो कि एक रेंटल गर्लफ्रेंड है। तो क्या काजुया अपने दिल की बात बोल पाएगा चिजुरू से, या अपने फ्रेंड्स को बता पाएगा कि वो एक रेंटल गर्लफ्रेंड है? ये लव ट्रायंगल बहुत मजेदार, it's full of comedy, romance, one sided love and कुछ हद तक तुम सब इससे रिलेट भी कर पाओ। तो अब सोचोगे कि इसे कहाँ देखें, तो इसे तुम डिज्नी प्लस पे both English and Japanese dub में देख सकते हो। इसके पूरे दो सीजन अवेलेबल हैं, each content 12 episode with 20 to 25 minute run time each. And इसका सीजन थ्री इसी साल जुलाई से स्ट्रीम होना स्टार्ट हो जाएगा, तो तुम्हें सीजन थ्री के लिए ज्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। मैं तो सीजन थ्री के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ, और जिन्होंने भी सीजन वन एंड टू देख लिया है वो comment बताओ क्या तुम सभी सीजन थ्री के लिए एक्साइटेड हो। एंड जब तक rent a girlfriend season three नहीं आता तब तक तुम लोग ये दो एनिमे इंजॉय कर सकते हो। तो अब बारी है टॉप टू रोमांटिक एनिमेज की। तो नंबर टू पे है होरीमिया। ये मेरा फेवरेट रोमांटिक एनिमे है एंड इसे मिला है 4.9 आउट ऑफ 5 का rating. It's one of the highest rated romantic anime. इसकी story, animation and comic timing beyond expectations है। इसकी स्टोरी बाकी रोमांटिक एनिमे से बहुत यूनिक है। Its story revolve around a male protagonist Miyamura and a female protagonist Horimiya. Miyamura को देखने के बाद तुम्हें पक्का अपरिचित की याद आ जाएगी, क्योंकि मियामुरा भी अपरिचित की तरह डुअल लाइफ जीता है। स्कूल में he is like a emo emo looking guy and school से बाहर he is like a cool dude full of piercing, tattoo. And ये मैं तुम्हें गारंटी दे सकता हूँ कि ये सीरीज तुम्हें फर्स्ट एपिसोड से ही अट्रैक्ट कर लेगी एंड बिना पूरी सीरीज देखे तुम नहीं रुक पाओगे। मुझे इस सीरीज का सबसे बेस्ट पार्ट इसका एनिमेशन लगता है and their representation of comedy and romance is beyond expectations. ये series English and Japanese both language में अवेलेबल है, तो अगर तुम जापानीज लैंग्वेज में देखना प्रेफर नहीं करते हो तो तुम नेटफ्लिक्स पे इसे इंग्लिश डब में देख सकते हो। इसके पूरे थर्टीन एपिसोड हैं with twenty to twenty five minute run time each. And अब फाइनली बारी है नंबर वन की एनिमे की। तो नंबर वन पे है Tonikawa Kawaii over the moon for you. अब तक जितने भी एनिमेज की हमने बात किया है उन सब में स्टोरी लाइन यूनिक है, but This anime breaks the line of uniqueness. This anime revolve around the protagonist Tsugasa and Nasa and their struggle in married life, because दोनों ने फर्स्ट मीटिंग में ही शादी कर ली है एंड इन दोनों को एक दूसरे के बारे में कुछ भी नहीं पता। So they are married unaware of each other. Unique relationship लग रहा है ना, तो सोचो ये एनिमे कितना मजेदार होगा। यहाँ तक कि इस एनिमे को 4.9 आउट ऑफ 5 की रेटिंग मिला है। मैं इस एनिमे के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बता सकता क्योंकि सारा मजा खत्म हो जाएगा। बस ये जान लो कि ये एनिमे तुम्हें जरा भी डिसअपॉइंट नहीं करेगी एंड इसका सीजन 2 इसी साल जुलाई से स्ट्रीम होने वाला है। तो सीजन 1 देखने के बाद जब तुम सीजन 2 के लिए एक्साइटेड हो जाओगे तो तुम्हें ज्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। एंड बाकी एनिमेज की तरह इसके भी 13 एपिसोड हैं with 20 to 25 minute run time each and तुम इसे क्रंची रोल पे both English and Japanese dub में देख सकते हो। तो ये थे top 5 romantic anime जो कि तुम इस साल देख सकते हो। तो देखने के बाद comment में जरूर बताना कि ये एनिमे का लिस्ट तुम्हें अच्छा लगा या नहीं। तो अगर तुम्हें ऐसे ही रिकमेंडेशन टाइप एनिमे चाहिए comment में जरूर बताना। Till then enjoy your anime, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।